नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल MWS IAS में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hindi का एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक जहां से प्रश्न आने की संभावना ज़्यादा बनी रहती है। आज हम बात करने वाले हैं कारक को लेकर। Hindi का यह एक ऐसा टॉपिक है, यदि आप इसे कंप्लीट कर लेते हैं, अच्छे से समझ लेते हैं, तो आपका एक नंबर पक्का हो सकता है, क्योंकि यहाँ से एक प्रश्न हमेशा आता है। और आपके जो आगामी एग्जाम्स है, चाहे वो कर निरीक्षक का हो, वीडियो वीपीडीओ का एग्जाम हो या अन्य कोई भी एग्जाम हो, बंदी रक्षक वगैरह जिसकी तैयारी आप लोग कर रहे हैं, उन सब के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। तो देखिए आज हम शुरू करते हैं कारक। कारक का शाब्दिक अर्थ क्या होता है पहले आप ये देखिए। कारक का मतलब होता है करने वाला, यानी कि जो किसी कार्य को करता है उसी को हम कारक बोलते हैं। क्रिया को पूरी तरह करने में किसी न किसी भूमिका को निभाने वाला, ठीक है, जो कोई ना कोई भूमिका जरूर निभाएगा उसी को हम कारक कहेंगे। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य के दूसरे शब्दों से पता चले उसे कारक कहते हैं। चलिए हम सबसे पहले कारकों की विभक्ति देखते हैं, या विभक्ति या परसर्ग भी विभक्ति को ही कहा जाता है। चलिए देखते हैं। कारकों का रूप प्रकट करने के लिए उनके स्थान या उनके साथ जो शब्द चिन्ह लगते हैं उन्हें विभक्ति कहते हैं। इन कारक चिन्हों या विभक्तियों को परसर्ग भी कहा जाता है, जैसे ने, में, को, से, के द्वारा, ठीक है, ये अलग होने का कहीं पर भाव हो रहा है, तो ये सब क्या विभक्तियां होती हैं। अब हम एक एक करके पहले सभी विभक्तियों को देखेंगे, फिर हम डिटेल में पढ़ेंगे कि आखिर कौन सा कारक क्या होता है और यह कैसे काम करता है। चलिए देखिए, हमारे सबसे पहले एक और विभक्ति लिखी हुई है और दूसरी ओर उनके कारक चिन्ह लिखे हुए हैं, कौन सा चिन्ह किसके लिए प्रयोग किया जाता है। देखिए सबसे पहले karta karak, karta karak की जो विभक्ति होती है ने होती है, ठीक है। कहीं पर लिखा हुआ है राम ने खाना खाया, तो काम किसके द्वारा किया गया, राम के द्वारा किया गया, तो यहाँ पर karta karak कौन है, राम, और विभक्ति क्या है, ने। दूसरी देखिए कर्म कारक को, यदि हम ऐसे कहें यह किताब श्याम को दे दो, ठीक, तो इसमें विभक्ति कौन सी प्रयोग की गई है, को प्रयोग की गई है। फिर करण कारक देखिए, से या के द्वारा यहाँ पर विभक्ति का प्रयोग किया गया है। संप्रदान के लिए जो विभक्ति है वो के लिए या को है। अपादान के लिए जो विभक्ति है से, यानी कि अलग होने का जहां पर, सॉरी, अलग होने का जहां पर भाव होगा उसके लिए क्या होगा, अपादान, यानी कि से विभक्ति होगी। फिर हम बात करेंगे संबंध की, का, के, की, रा, रे, री, इस प्रकार की जितनी भी विभक्ति होती हैं वो सब संबंध कारक की होती है। अधिकरण में हम क्या बात करते हैं, में या पर, ऊपर नीचे और दिशा की बात होगी तो भी अधिकरण में ही आएगा। संबोधन, संबोधन में जब हम किसी को बुलाते हैं, ए, अरे, ओह, ये भावनात्मक शब्द होते हैं।
चलिए अब हम क्या करते हैं, एक एक करके इन सभी को अच्छी तरीके से देखते हैं। हमारा पहला जो कारक है वो है कर्ता कारक। सेकंड, ठीक है, कर्ता कारक हम देखते हैं। क्रिया के करने वाले को कर्ता कारक बोलते हैं, यानी कि जिस व्यक्ति द्वारा काम किया जा रहा है उसे ही हम कर्ता कारक कहेंगे। यह पद प्राय संज्ञा या सर्वनाम होता है, या तो यह संज्ञा हो सकती है। अब संज्ञा क्या होती है, ठीक है, किसी भी व्यक्ति का नाम होगा, राम, श्याम, मोहन, सोहन, कुत्ता, बिल्ली, पेड़ पौधे, किसी का भी यदि नाम दिया हुआ होगा तो वही संज्ञा होती है। संज्ञा की डेफिनेशन क्या है, किसी व्यक्ति, वस्तु अथवा स्थान के नाम को ही संज्ञा कहते हैं। संज्ञा पांच प्रकार की होती है। जब हम संज्ञा का टॉपिक पढ़ेंगे तो वहां पर अच्छी तरीके से हम इन सबको डिस्कस करेंगे। दूसरा है सर्वनाम। सर्वनाम क्या है, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले जो शब्द होते हैं उन्हें हम सर्वनाम कहते हैं। ठीक, इनका संबंध क्रिया से होता है। जैसे राम ने पत्र लिखा, यहाँ पर एक वाक्य दिया गया है जैसे राम ने पत्र लिखा, तो ये जो ने विभक्ति है ये किसकी है, ये कर्ता कारक की विभक्ति है, और यहाँ पर कर्ता क्या है, राम है। ठीक है, <clears throat> चलिए आगे देखते हैं। कर्ता कारक का प्रयोग दो प्रकार से किया जाता है। कैसे कैसे होगा देखिए, एक होगा परसर्ग सहित और एक होता है परसर्ग रहित, यानी कि एक जगह विभक्ति लगी हुई होगी और एक जगह विभक्ति नहीं लगी हुई होगी। तो आपको दोनों तरीके से याद रखना है, और इसमें से जो परसर्ग रहित है वो आपको जरूर याद रखना है, क्योंकि एग्जामिनर फंसाने के लिए प्रश्न ऐसी जगह से ही बनाता है जो थोड़े से ट्रिकी होते हैं। चलिए सबसे पहले देखते हैं परसर्ग सहित। राम ने पुस्तक पढ़ी, यहाँ कर्ता के साथ ने परसर्ग का इस्तेमाल किया गया है। भूतकाल की सकर्मक क्रिया होने पर कर्ता के साथ ने परसर्ग लगाया जाता है। ठीक है, भूतकाल की सकर्मक क्रिया होने पर हम कर्ता के साथ ने का इस्तेमाल करते हैं, ये बात आपको याद रखनी है। अब देखना परसर्ग रहित, परसर्ग रहित जिसमें विभक्ति नहीं होती है, तो कैसे होगा देखिए, भूतकाल की अकर्मक क्रिया के साथ परसर्ग ने नहीं लगाया जाता। अब याद रखना, यदि कहीं पर अकर्मक क्रिया है तो वहां परसर्ग नहीं लगाएंगे, और यदि कहीं पर सकर्मक क्रिया है तो वहां पर आपको परसर्ग लगाना होगा। अब देखिए राम गया, अब गया कौन है, राम ही तो गया है, काम कौन कर रहा है, राम के द्वारा काम किया गया है, तो यहाँ पर विभक्ति ने नहीं है, क्योंकि ये क्या है, एक अकर्मक क्रिया है। मोहन गिरा, ठीक, यहाँ पर विभक्ति नहीं है, तो इसको बोलते हैं परसर्ग रहित कर्ता कारक। वर्तमान और भविष्य काल में परसर्ग का प्रयोग नहीं होता है। अब हम वर्तमान की बात करें और भविष्य काल की यदि हम बात करें तो उनमें परसर्ग का इस्तेमाल नहीं किया जाता। जैसे वर्तमान काल का वाक्य है बालक लिखता है, यहाँ पर विभक्ति नहीं लगाई गई है। राम घर जाएगा, यहाँ पर भी विभक्ति नहीं लगाई गई है। कर्ता कारक की विभक्ति क्या होती है, ने, ठीक है, याद रखना ने।
सॉरी, थोड़ा आगे देखिए। अब देखिए मैं आपको अन्य कुछ और विभक्ति बताता हूँ। जैसे अन्य उदाहरण है, मुझसे आज खेला नहीं गया। यदि कहीं पर ऐसा वाक्य बना हुआ है और वहां लिखा हुआ है मुझसे, तुमसे, उससे, ठीक है, इनके अंत में यदि से लगा हुआ है तो यह भी कर्ता कारक होगा, ये आपको याद रखना है। उसके द्वारा समाचार पढ़ा गया। अब किसके द्वारा समाचार पढ़ा गया? उसके द्वारा, यानी कि कोई व्यक्ति है उसके द्वारा समाचार पढ़ा गया, तो ये भी क्या है? कर्ता कारक है। उसने खाना खाने से पहले पानी पिया। अब किसने पानी पिया? किसी व्यक्ति ने ही तो पानी पिया है, तो यहाँ पर भी क्या है? कर्ता कारक है। यहाँ पर विभक्ति भी दी गई है ने, उस ने खाना खाने से पहले पानी पिया, तो यहाँ पर कौन सी विभक्ति है? ने, यह भी कर्ता कारक होगा। दोस्तों कंप्लीट रिवीजन, इस वीडियो में मैं आपका कंप्लीट रिवीजन कराने वाला हूँ। यदि इस वीडियो को आप अंत तक देखते हैं तो कारक के जितने भी नियम हैं आज वो आपको कंठस्थ हो जाएंगे, क्योंकि संपूर्ण नियम ए टू जेड नियम कारक के आज मैं आपके सामने लेके आया हुआ हूँ। आपसे आज एक भी प्रश्न नहीं बचेगा एग्जाम्स में। एग्जामिनर चाहे किसी भी प्रकार का प्रश्न पूछ ले, यदि आप इस वीडियो कंप्लीट देखते हैं तो आपका कारक का जो क्वेश्चन है वो कभी भी गलत नहीं होगा। तो ये हमारा कर्ता कारक था। कर्ता कारक में हमने क्या जाना? विभक्ति ने होती है। यदि अकर्मक वाक्य है भूतकाल में, वहां पर विभक्ति हम नहीं लगाते हैं, ठीक। यदि वाक्य सकर्मक है तो वहां पर विभक्ति लगाई जाती है। वर्तमान काल में और भविष्य काल में भी हम विभक्ति का प्रयोग नहीं करते हैं। ये चीज हमने यहाँ पर सीखी है। अब हम बात करेंगे कर्म कारक की। देखिए कर्म कारक जिस वस्तु पर क्रिया का फल पड़ता है, संज्ञा के उस रूप को कर्म कारक कहते हैं। यानी कि जहां पर क्रिया का फल पड़ेगा उसी को हम कर्म कारक कहेंगे। इसकी जो विभक्ति चिन्ह है वो क्या होता है? को। देखिए जैसे राम ने रावण को मारा, तो विभक्ति क्या लगी हुई है? को लगी हुई है। यहाँ मारने की क्रिया का फल रावण पर पड़ रहा है, तो यहाँ पर कर्म कारक क्या है? रावण। उसने पत्र लिखा, यहाँ लिखने का फल पत्र पर है, तो यहाँ पत्र क्या है? कर्म है। कुछ अन्य उदाहरण हम इसके देख लेते हैं, जैसे मुनि वन को जाते हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण है और एग्जाम्स में पूछे गए हैं, तो आपको इन्हें थोड़ा सा अच्छे से देखना है। जैसे मुनि वन को जाते हैं, यदि कहीं पर जाने की बात होगी या जाने का भाव होगा तो वहां पर भी कर्म कारक होगा। सेकंड, हमारे घर के चारों तरफ बहुत बड़ा बगीचा है, यदि कहीं पर दिशा बताई गई हो, ठीक है, तो यह भी कर्म कारक के अंतर्गत आएगा। हमारे घर के चारों तरफ, अब देखना दिशा बता रखी है, यानी कि हमारे घर के चारों तरफ क्या है?
बहुत बड़ा बगीचा है, तो यहाँ दिशा बताई गई है और इससे क्या होगा, ये कर्म कारक हो जाएगा। शिक्षक ने छात्र से प्रश्न किया, यहाँ पर से विभक्ति आ रही है, पर इसका मतलब ये इसे आप karta karak मत बना देना, क्योंकि हमने पहले बताई थी कहीं पर से विभक्ति भी आती है तो वो भी karta karak माना जाएगा। लेकिन अब देखना, शिक्षक ने छात्र से प्रश्न किया, तो यहाँ पर प्रश्न में क्या है, किससे किया, छात्र से किया, और छात्र क्या है, कर्म यानी कि ऑब्जेक्ट है, तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, कर्म कारक हो जाएगा। अब हम बात करते हैं तीसरे कारक की, करण कारक। इसमें देखिए, संज्ञा के जिस रूप से क्रिया के साधन का बोध, यानी कि कोई काम जब किसी साधन से किया जाएगा तो उसे करण कारक कहेंगे। इसका विभक्ति चिन्ह से या के द्वारा होता है। एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं। जैसे राम ने रावण को बाण से मारा। अब देखना यहाँ पर बाण क्या है, एक साधन है। विभक्ति किसका प्रयोग किया गया है, से का प्रयोग किया गया है। यहाँ राम बाण से या बाण द्वारा रावण को मारने का काम करता है। यहाँ बाण से करण कारक है, ठीक है। बाण में क्या है, यहाँ पर करण कारक है, क्योंकि बाण के द्वारा ही किसे मारा गया है, राम ने रावण को मारा है, किससे, बाण से। तो यहाँ पर बाण में क्या है, करण कारक है। मैं आँखों देखी बात बता रहा हूँ, ठीक है, ये बहुत महत्वपूर्ण एग्जाम्पल है जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, ये सभी पूछे गए हैं, इसलिए हमने इन सबको लिया है और आपको यहाँ पर इन्हें समझते हुए चलना है। देखिए इन सबको हम डिटेल में देखेंगे। मैं आँखों देखी बात बता रहा हूँ, यदि कहीं पर ऐसी बात लिखी हुई है कि मैं आँखों देखी बात बता रहा हूँ, दीवारों के भी कान होते हैं, ठीक है, धीरे धीरे बोलो कोई सुन लेगा, इस तरह के जितने भी वाक्य लिखे हुए होंगे वो सभी के सभी करण कारक में आएँगे और ये सभी आप पता होने चाहिए। साधुओं की संगति से बुद्धि सुधरती है। देखिए साधुओं की संगति के द्वारा भी आप इसको बोल सकते हैं और से भी आप इसको बोल सकते हैं। तो यहाँ भी किसका प्रयोग किया गया है, से विभक्ति का प्रयोग किया गया है। उम्मीद के सहारे सब जीते हैं। इस प्रकार के जितने भी वाक्य मैंने आपको बताए हैं, आपको देखिए बातें बता रहा हूँ, दीवारों के भी कान होते हैं, उम्मीद के सहारे सब जीते हैं, इनका भावनात्मक रूप से जितने भी वाक्य होंगे वो सभी के सभी करण कारक में आएँगे। अभी आठ बजे हैं, आपसे समय पूछा जाए या समय बताया जाए, ये सब किसमें आएगा, करण कारक के अंतर्गत ही आएगा। अभी आठ बजे हैं, अभी नौ बजे हैं, अभी दस बजे हैं, ठीक, आप सब किसी को समय बता रहे हैं, आप या किसी समय से किसी का समय पूछ रहे हैं, तो ये सब क्या होगा, करण कारक में आएगा। वह लंगड़ा है, वह अंधा है, वह बहरा है, वह गूँगा है, इस तरह की अंग भंग की यदि कभी भी बात होगी तो वह भी करण कारक में आएगा। वह अपने कर्मों से गरीब है, यदि कारण दिया गया है किस वजह से गरीब है, अपने कर्मों से गरीब है, तो यह भी करण कारक में आएगा। करण कारक के ये सभी के सभी जितने भी वाक्य यहाँ पर दिए गए हैं महत्वपूर्ण है और आपके एग्जाम्स में पूछे जाने की संभावना बहुत ज्यादा है।
चलिए हम अगला कारक देखते हैं, संप्रदान कारक। संप्रदान का मतलब क्या है? देखो देना, संप्रदान का अर्थ होता है देना, जिससे कुछ दिया जाए। दिया कैसे जाए? यदि हमने किसी को कोई चीज दे दी फिर हम उससे वह चीज वापस ना लें तो इसमें संप्रदान होगा। उसका बोध कराने वाले संज्ञा के रूप को संप्रदान कहते हैं। इसका विभक्ति चिन्ह के लिए या को होता है, ठीक है, या के निमित्त होता है। आगे एग्जाम्पल में हम समझेंगे किस किस प्रकार के वाक्य बनते हैं। मोहन ब्राह्मण को दान देता है या मोहन ब्राह्मण के लिए दान देता है, दोनों वाक्य आज पूछे जा सकते हैं। अब देखना यहाँ पर मोहन ने ब्राह्मण को दान दिया है। अब दान क्या होता है? एक बार यदि हमने किसी को दान दे दिया तो फिर हम उससे वापस नहीं लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सी विभक्ति का प्रयोग किया गया है? को या के लिए, और यहाँ पर कौन सा कारक हो जाएगा? संप्रदान कारक। चलिए अब हम देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण वाक्य इसके जो एग्जाम्स में पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जाने की संभावना है। आपके इन वाक्यों से समस्त जो कंसेप्ट है वो क्लियर हो जाएंगे। डीएम ने बाढ़ पीड़ितों को मुआवजा दिया। अब देखना कहीं पर यदि बाढ़ आ जाए और डीएम के लिए, डीएम द्वारा या मुख्यमंत्री जी द्वारा आपको कुछ मुआवजा दिया जाता है तो क्या वो मुआवजा फिर वापस ले लिया जाता है? नहीं, एक बार यदि मुआवजा आपको दे दिया तो फिर उसे वापस नहीं लिया जाता। तो बोलते हैं डीएम ने बाढ़ पीड़ितों को मुआवजा दिया। अब देखो यहाँ पर विभक्ति क्या प्रयोग की गई है? को, को विभक्ति का प्रयोग किया जा सकता है या के लिए विभक्ति का प्रयोग किया जा सकता है। औरत ने भिक्षु को भिक्षा दी, ठीक है, यहाँ पर भी को विभक्ति का प्रयोग किया गया है कि औरत ने भिक्षु को भिक्षा दी। गुरु जी को प्रणाम। आदर की यदि कहीं पर बात होगी तो वह भी क्या होगा? संप्रदान कारक होगा। ताले की चाबी, अब आप देखो इसे ताले की चाबी कहो या ताले के लिए चाबी कहो, विभक्ति देखना क्या है, यहाँ पर विभक्ति नहीं है, आपको केवल इतना दिया गया है ताले की चाबी। वह मुझसे मिलने आई, अब आप देखो वह मुझसे मिलने आई आप ऐसे लिख सकते हैं, या वह मुझसे मिलने के लिए आई तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, वह मुझसे मिलने आई या मुझसे मिलने के लिए आई। यदि कहीं पर आपको विभक्ति नहीं दिखाई दे रही है तो आपके जितने भी सम कारक हैं उनका एक बार आप धीरे धीरे ऐसे ही प्रयोग करके देख लीजिए, जो भी फिट बैठेगा वही आपका कारक हो जाएगा। बेरोजगारों को रोजगार चाहिए, अब देखो यहाँ पर विभक्ति को है, यदि मैं इसे ऐसे लिख दूं कि बेरोजगारों के लिए रोजगार चाहिए तो क्या गलत है? नहीं, ये भी बिल्कुल सही है। इसलिए संप्रदान कारक की दो विभक्ति बताई गई है, पहली विभक्ति को और दूसरी विभक्ति के लिए, ये आपको पता होना चाहिए। तो जितने भी यहाँ से महत्वपूर्ण कारक बन सकते हैं आपके संप्रदान के, वो मैं आपको बता दिए। अब हम नेक्स्ट कारक देखते हैं। नेक्स्ट है अपादान कारक।
देखो, संज्ञा के जिस रूप से अलगाव का बोध हो, यानी कि अलग होने का यदि बोध होगा तो वहां पर अपादान कारक होगा। इसकी विभक्ति होती है से। देखिए कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। वृक्ष से पत्ते गिरते हैं। अब देखना, जैसे ही वृक्ष से पत्ते गिरे तो वहां पर पेड़ से पत्ता अलग हुआ है, तो अलगाव का भाव है। मदन घोड़े से गिर गया। अब जब मदन घोड़े से गिर गया तो क्या वो घोड़े के साथ साथ जाएगा? नहीं, घोड़ा आगे जा चुका है और मदन गिर चुका है, यानी कि दोनों एक दूसरे से अलग हो चुके हैं। यहाँ वृक्ष से घोड़े से अपादान कारक है, ठीक है। देखिए अपादान हमेशा स्थिर वस्तु में होता है, आप याद रखना। अलग होने के अतिरिक्त निकलने, सीखने, डरने, लजाने अथवा तुलना करने के भाव में भी अपादान कारक का प्रयोग किया जाता है। एक एक को हम एग्जाम्पल के जरिए समझेंगे। देखिए देखिए दोस्तों, एक एक कारक के कितने कितने एग्जाम्पल हमने लिए हैं ताकि आपके एग्जाम में जो भी प्रश्न आए वो आपसे ना बचे। देखिए निकलने के अर्थ में गंगा हिमालय से निकलती है। अब हिमालय से निकलकर वो आगे जाएगी तो हिमालय में और गंगा में अलगाव हो जाएगा। डरने के अर्थ में पुलिस, चोर पुलिस से डरती है, बिल्कुल सही बात है, चोर पुलिस से डरता है, डरने का भाव होगा तो भी अपादान कारक होगा। यदि सीखने का भाव होगा, विद्यार्थी अध्यापक से सीखते हैं तो यह भी अपादान कारक होगा। लजाने का भाव होगा, यानी कि लज्जा का भाव होगा, वह ससुर से लजाती है या बहू ससुर से लजाती है, यहाँ पर क्या है, अपादान कारक है। तुलना का हो, यदि तुलना हो रही होगी, राकेश रुपेश से चतुर है, तो ये भी क्या अपादान कारक है। यदि दो व्यक्तियों की तुलना हो रही होगी, याद रखना, दो व्यक्तियों की यदि तुलना हो रही है तो वह अपादान कारक है, और एक व्यक्ति की तुलना एक से अधिक व्यक्तियों के साथ की जा रही है तो फिर वह अधिकरण कारक होगा। ये आपको याद रखना है, हम आगे भी अभी वीडियो में इसके बारे में बात करेंगे। दूरी के अर्थ में पृथ्वी सूर्य से दूर है। अब देखो यदि कहीं पर दूरी की बात हो रही होगी तो उसमें भी अपादान कारक होगा। कोई कार्य शुरू हो, टी ट्वेंटी मैच शुरू होने वाला है, ठीक है, स्कूल शुरू होने वाला है, यदि कोई काम शुरू होने वाला है तो वहां पर भी अपादान कारक होगा। पीएम जापान से लौट आए हैं, सूरज अभी दिल्ली से नहीं लौटा है, तो इस प्रकार के जितने भी वाक्य बनते हैं वो आपके अपादान कारक में आएंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो दोस्तों आपको पसंद आ रही होगी। पसंद आए तो आप लाइक जरूर करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। संबंध कारक हम बात करने वाले हैं संबंध कारक की। देखिए संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उनका संबंध वाक्य की दूसरा संज्ञा से प्रकट हो, यानी कि संबंध बताना है एक संज्ञा से दूसरी संज्ञा से यदि उसका संबंध क्या है ये बताया जाता है इस कारक में। राजा दशरथ का बड़ा बेटा राम था। <clears throat> अब देखो यहाँ पर विभक्ति क्या लगाई गई है, का, ठीक है, तो दशरथ का राम से संबंध यहाँ पर बताया गया है। राजा दशरथ के चार बेटे थे, ठीक है, इस प्रकार के जितने भी वाक्य बनेंगे ये संबंध कारक में बनेंगे। राजा दशरथ की तीन रानियां थी, तो ये संबंध बताया गया कि इनमें रानियों में और दशरथ में।
संबंध कारक की विशेषता उसकी विभक्ति का, के, की संज्ञा लिंग वचन के अनुसार बदल जाती है। लड़के का सिर दुख रहा है, ठीक, तो ऐसा भी वाक्य पूछा जा सकता है। लड़के के पैर में दर्द है, लड़के की टांग में चोट है, तो ये सब भी किसके हैं? संबंध कारक के। अन्य देखिए, धीरज का भाई प्रथम आया, ये प्रश्न पूछा गया है। धीरज का भाई प्रथम आया है, इसमें संबंध कारक किसमें है? तो आप क्या बताएंगे? धीरज का भाई, बात किसकी कर रहे हैं हम? भाई की, हम धीरज की बात नहीं कर रहे हैं, हम बता रहे हैं धीरज का भाई प्रथम आया है, तो यहाँ पर किसमें होगा? भाई में। ये प्रश्न पूछा गया है और महत्वपूर्ण है। संबंध कारक किसमें है? भाई में है। अधिकरण कारक, अब देखिए अधिकरण की हम बात करेंगे। अधिकरण का अर्थ है आधार या आश्रय। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया के आधार, स्थान, समय, अवसर आदि का बोध हो, उसे अधिकरण कारक कहते हैं। इस कारक में विभक्ति चिन्ह में, पे और पर होती है। उस कमरे में चार चोर थे, यानी कि अंदर की, की हम बात यदि करेंगे तो वो क्या होगा? अधिकरण कारक होगा। ये कमरा है और हमने कहा कि उस कमरे में क्या है? उस कमरे में चार चोर हैं, तो ये अधिकरण कारक होगा। मेज पर पुस्तक रखी हुई है, किसी चीज के ऊपर कोई चीजें रखी हुई है तो वो क्या होगा? अधिकरण कारक होगा। अन्य एग्जाम्पल देखिए, ये प्रश्न पूछे गए प्रश्न है। राम पढ़ने में तेज है, यानी कि यदि बुद्धिमत्ता का भाव होगा, किसी व्यक्ति की बुद्धिमत्ता का हम भाव दर्शा रहे हैं तो वो क्या होगा? अधिकरण कारक होगा। मैं अभी दो मिनट में आता हूँ, ये समय का भाव है। यदि आपके पास टाइम है तो आप कह सकते हैं मैं अभी दो मिनट में आता हूँ। ये देखिए थोड़ा सा डिफरेंस है, अभी मैंने कुछ देर पहले आपको बताया है, यदि समय पूछा जाए या बताया जाए तो उसमें कौन सा कारक होगा? करण कारक होगा। लेकिन यदि ऐसा वाक्य कहा जाए कि मैं दो मिनट में आता हूँ, ठीक है, मैं आधे घंटे में आता हूँ, तो यहाँ पर समय का भाव है और यह अधिकरण कारक होगा। मछली जल में रहती है, मैंने अभी क्या कहा, यदि किसी चीज के अंदर कोई चीज होगी तो उसमें अधिकरण कारक होगा। अस्पताल के सामने मेरा घर है, तो यह क्या होगा? स्थान का भाव है, तो ये भी अधिकरण कारक में ही आएगा। तो ये सभी जितने भी प्रश्न दिए हुए हैं ये सभी के सभी पूछे गए हैं और अक्सर एग्जामिनर ऐसे ही प्रश्न पूछता है जो थोड़े से ट्रिकी होते हैं, जिसमें स्टूडेंट के फंसने की संभावना बनी रहती है। यदि आप वीडियो को अंत तक देख लेते हैं तो आप, मैं गारंटी देता हूं, आप कारक में कभी भी नहीं फंसेंगे। चलिए, संबोधन कारक। संबोधन कारक शब्द के जिस रूप से किसी को संबोधित किया जाए, हम किसी को संबोधित कर रहे हैं तो उसे क्या होगा? संबोधन कारक इसमें होगा। इसमें अक्सर देखिए आप इसे देखते ही पहचान जाएंगे, हे, अरे, और उसके बाद में फिर ये चिन्ह लगाया जाता है, तो इसको क्या बोलते हैं? संबोधन कारक बोलते हैं। इसे आप देखते ही पहचान जाओगे, इसमें इतनी कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। देखिए हमारी वीडियो भी अभी खत्म होने वाली है, एक सेकेंड थोड़ा नीचे आ जाओ।
देखिए क्षमा करो, और इसके बाद में ये वाला जो चिन्ह है विस्मयादि बोधक चिन्ह लगाया हुआ है, इस चीज को यदि आप देख लोगे तो देखते ही आप लोग किस पे टिक कर दोगे, ये कौन सा कारक होगा बताइए। ठीक है, ये बड़ा सिंपल है, इसमें कुछ ज़्यादा करने की जरूरत आपको है नहीं, केवल दो चीज़ें याद रखनी है। ये वाला जो चिन्ह है संबोधन चिन्ह यदि कहीं पर लगाया गया है तो उसे आप संबोधन कारक कह सकते हैं। ठीक है, ये विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग आप देख लो हर वाक्य में किया, जैसे है प्रभु के बाद किया हुआ है, क्षमा करो के बाद किया हुआ है, अरे बच्चों इधर की यहाँ पर देखे सबके बाद में इसका प्रयोग किया गया है। तो ये बात आपको थोड़ी सी याद रखना। देखना कभी नाम पर जोर देकर संबोधन का काम चला लिया जाता है, वहाँ कारक चिन्हों की आवश्यकता नहीं होती। जैसे अरे आप आ गए, अजी इधर आओ, तो इस तरह के वाक्य भी यदि कहीं पर दिए हुए हैं तो वह भी संबोधन कारक में होंगे। तो दोस्तों हमारी वीडियो खत्म हो चुकी है। आज की वीडियो में हमने बात की कारक के बारे में। वीडियो यदि आपको पसंद आई हो तो दोस्तों बस मैं इतना ही कहूँगा कि आप लोग लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के पास शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ का जो नोटिफिकेशन है वो आपको मिलता रहे। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अगली वीडियो में जो हम बात करने वाले हैं वो करने वाले हैं हिस्ट्री की मैराथन क्लास आपकी एक होने वाली है हिस्ट्री, जिसमें हम हड़प्पा सभ्यता से लेकर आपके गुप्त काल तक के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं वो हम डिस्कस करने वाले हैं। शायद ये वीडियो हमारी कल आ जाए, तो आप लोग इस वीडियो को भी ज़रूर देखें। धन्यवाद।